Bigg Boss की हिस्ट्री में शायद ये पहली बार ही हो रहा है जहां पर salman khan दिखे हमें भावुक होते हुए। आइए बताते हैं आपको खबर डिटेल में, पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शुल्का चौहान और आप देख रहे हैं Moviez Adda. दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि salman khan जो है वो कभी भी भावुक बहुत जल्दी से नहीं होते हैं, वो बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग किस्म के आदमी है। जी दोस्तों, अब मैं आपको ये बता दूं कि बिग बॉस में ये पहली बार ही हुआ है कि किसी सदस्य के एविक्शन पर salman khan रोते हुए नजर आए हैं। दोस्तों ये जो एविक्शन हुआ ये बहुत ही शॉकिंग एविक्शन हुआ है और इस एविक्शन पर ना सिर्फ सदस्य दंग रह गए हैं, salman khan खुद इतने भावुक हो गए हैं और उसी के साथ साथ बाकी की बाकी जनता जो है उन्होंने एक हैशटैग ट्रेंड करना भी शुरू कर दिया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं बात कर रही हूं Jasmin Bhasin के एविक्शन की और टीवी की कैटरीना कैफ, ये टैग दिया था सल्लू भाई ने उनको, और अब ये देखना है कि आखिरकार क्या जैसे जनता को चाहिए कि please bring Jasmin Bhasin back, तो क्या वाकई ये जो बात है जनता की वो मान लेंगे मेकर्स और बुला लेंगे वापस हमारी क्यूट सी प्यारी सी Jasmin Bhasin को। आप कितने उत्सुक हैं Jasmin Bhasin को फिर एक बार देखने के लिए बिग बॉस सीजन चौदह के घर, वो तो हमें बताइए ही, पर ये जो एक हिस्टोरिक मोमेंट क्रिएट हुआ है बिग बॉस के हिस्ट्री में वो हमें ज़रूर बताइए कि आपको क्या कहना है। और salman khan के इस इमोशनल अवतार के बारे में जो हमने शायद ही चौदह सीजन्स लग गए इस अवतार को देखने के लिए, तो आपको क्या कहना है बताइए हमें in the comments below. We are waiting to hear you. मैं हूं शुल्का चौहान और आप देख रहे हैं Moviez Adda.